मैं सभी प्रेस के अपने साथियों का धन्यवाद देना चाहता हूं और स्वागत करता हूं कि आप समाजवादियों की बात सुनने के लिए इतनी बड़ी संख्या में मौजूद हैं। हालांकि सरकार का चौथा बजट है, चौथा बजट आखिरी बजट की तरह होता है। uttar pradesh का जो परसेप्शन था, uttar pradesh जिसके लिए चर्चा में रहता था, समाजवादी सरकार में पहले एक्सप्रेसवे के नाम से जाना जाता था, मेट्रो कितनी बन रही है उसके बारे में जाना जाता था, लेकिन इधर भारतीय जनता पार्टी के लगातार पिछले कुछ वर्षों में जो परसेप्शन uttar pradesh का बना है वो गोली और बोली का परसेप्शन बन गया है। और सरकार के जो सरकार से स्पॉन्सर्ड जो हत्याएं हो रही हैं, जिसमें कस्टोडियल डेथ या किसानों ने आत्महत्या की है, या जिस तरीके से आंदोलन प्रदर्शन कभी किसी ने शांतिपूर्ण ढंग से किया तो उसको पुलिस की गोली मिली। तो पहले uttar pradesh जाना जाता था एक्सप्रेसवे ग्रोथ, मेट्रो, लैपटॉप्स, और आज uttar pradesh जाना जा रहा है गोली और बोली से। और बोली के बारे में मैं बहुत ज़्यादा आपसे चर्चा नहीं करूंगा। सरकार की कोशिश होती है कि अपने सबसे प्रिय काम पहले करें। सरकार का सबसे प्रिय कार्य गा-, गंगा मां की सफाई। मां गंगा की कितनी सफाई हुई है आज जमीन पर दिखाई दे रही है। हर जगह खुले नाले चल रहे हैं। और जब बजट भाषण पढ़ा जा रहा है, पहले ही लिखा है कि गंगा यहां है, यमुना भी यहां है, लेकिन न गंगा साफ हुई है न यमुना साफ हुई है। और गंगा यमुना तब तक साफ नहीं हो सकती जब तक भारतीय जनता पार्टी की सरकार की नीयत ना साफ हो। भारतीय जनता पार्टी की नीयत साफ होगी तो गंगा भी साफ होगी, यमुना भी साफ होगी। और बिना नदियों के जो जुड़ रही हैं उससे, उनके सफाई के बिना गंगा की सफाई संभव नहीं है।
और जहां किसान की आय दोगुनी करने की बात कई बार कही गई, न जाने कितनी बार मंचों से कहा गया। मैं जानना चाहता हूं सरकार आखिरकार कितना जमीन पर उतार पाई है। और अगर सेकंड पैराग्राफ हम देखें तो किसानों की आय को लेकर के कहा गया है कि किसान की आय दोगुनी कर दी जाएगी, लेकिन अगर हिसाब किताब ठीक होगा तो एक परसेंट भी किसान की आय नहीं बढ़ी है। और भाजपा के अभी तक के चारों बजट छल कपट से भरे रहे हैं। सरकार का दावा रहा कि पहला बजट किसानों के लिए था, सरकार का दावा था कि दूसरा बजट औद्योगिक विकास के लिए था, तीसरा बजट महिलाओं के कल्याण के लिए था और चौथा बजट जो दावा कर रहे हैं कि ऊर्जा क्षेत्र, शिक्षा, स्वास्थ्य क्षेत्र को बेहतर बनाने के लिए है। और वास्तविकता तो सच्चाई तो ये है कि किसान, मजदूर, नौजवान, महिलाएं, व्यापारी और मां गंगा तथा गाय माता के हितों में भाजपा सरकार ने शून्य कार्य किया है, जीरो। और भाजपा सरकार का ये जो आखिरी बजट है, क्योंकि पांचवा बजट तो चुनावी बजट होता है, ये जो आखिरी बजट था भाजपा सरकार का, इससे भी कोई आशा uttar pradesh की जनता को नहीं है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट का प्रचार तो बहुत हुआ, लेकिन चार साल के बाद बताइए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट कहां पहुंचा है। जहां किसान को धोखा मिला है, गाय मां को धोखा मिला, गंगा मां को धोखा मिला, वहीं uttar pradesh के नौजवानों को भी बड़े पैमाने पर धोखा मिला है। uttar pradesh के नौजवान को बड़ी उम्मीद थी कि सरकार में काम भी मिलेगा, नौकरी भी मिलेगी, रोजगार भी मिलेगा। नौजवानों को ना काम मिल रहा है, ना नौकरी मिल रही है और ना रोजगार मिल रहे हैं। शिक्षा विभाग जैसा सबसे महत्वपूर्ण विभाग, उसमें दो लाख से ज़्यादा अभी भी जगह हैं जो भरी जा सकती थी, लेकिन सरकार ने अभी तक दो लाख शिक्षकों की भर्ती नहीं कर पाई। क्योंकि अगर हम इस बजट की बात करें और पुराना बजट याद न दिलाएं तो बात पूरी नहीं होती। सरकार को कम से कम ये बताना चाहिए था, अपनी उपलब्धियां बतानी चाहिए थी इस बजट में कि पिछले इतने वर्षों से और दिल्ली की सरकार के सहयोग से इतने काम हो गए हैं। सबसे महत्वपूर्ण सवाल है, जितना किसान का है, नौजवान का है, उतना ही है कानून व्यवस्था का। न जाने कितने वादे किए गए थे कि थानों का निर्माण होगा, सरकार को कम से कम ये बताना चाहिए था कि कितने थाने बने हैं, कितनी पुलिस लाइन बनी है, कितनी नाम बदलने वाली जो डायल हंड्रेड था, डायल वन वन टू हो गए, उसमें कितनी गाड़ियां खरीदेंगी, कितना इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर किया है। हालांकि पशुपालन विभाग में भी बता देते तो अच्छा था, वहां के डॉक्टर बहुत परेशान हैं, पूरा विभाग परेशान है। इतना दुखी विभाग कोई नहीं हो सकता जितना पशुपालन विभाग है। कम से कम जो मेडिकल एजुकेशन में पिछली सरकार में कहा गया कि हम इतनी यूनिवर्सिटी बनाएंगे, कौन सी यूनिवर्सिटी बन गई, आयुष कॉलेज कौन सा बन गया? इस बजट में बताया जा रहा है कि ये एयरपोर्ट बनेगा, लेकिन पहले हमें ये तो बता दें कि पिछले बजट में कहा गया था कि एक हजार करोड़ की हवाई पट्टियां और उनको बेहतर करने के लिए इंतजाम होगा। समाजवादी सरकार में नेताजी के समय पर बनी थी चित्रकूट की हवाई पट्टी। चित्रकूट में हवाई पट्टी बनने का काम नेताजी की सरकार में शुरू हुआ, पूरा हो गया समाजवादी पिछली सरकार में, लेकिन सरकार बताए कि हवाई जहाज अभी तक नहीं उतर पाया। कुशीनगर बिल्कुल पड़ोस में बेहतरीन हवाई पट्टी बन चुकी है, बेहतरीन एयरपोर्ट बन गया है, लेकिन अभी तक कोई हवाई जहाज उस पर नहीं उतरा। मुरादाबाद में समाजवादियों की सरकार में बन गया, उसमें हवाई जहाज कब उतरेगा? मेरठ में हवाई जहाज बनाने की जगह से लेकर के सब इंतजाम पुरानी सरकार में हो गया, लेकिन अब कब उतरेगा हवाई जहाज वहां पर? और फिर रसूलाबाद में, क्योंकि सरकार को काम किया हुआ मिल गया तो सरकारी हवाई जहाज तो उतार दिया और वादा किया था, उस समय की तस्वीरें देखें, खबरें देखें उस समय की, कि न जाने कौन सा एयरपोर्ट है जो टूरिज्म इंडस्ट्री न जाने किस किस के लिए शुरू हो जाएगा, रसूलाबाद भी नहीं शुरू हुआ। कम से कम रसूलाबाद न शुरू करो, क्योंकि वो हमारी क्षेत्र में आता था किसी समय, कम से कम और जगह शुरू कर देते। पिछली सरकार ये बता दे कि बाईस करोड़ पेड़ कहां लगाए हैं, बाईस करोड़ पेड़ लगे थे। इस बजट में कम से कम बताते कि इतने पेड़ों पे फल आ गए हैं, इतने पेड़ों में फूल आने लगे हैं, पेड़ इतने बड़े हो गए हैं, कम से कम कुछ बात तो बताते, क्योंकि बहुत बड़ा काम हुआ था ये। इसी तरह स्मार्ट सिटी, और कितनी स्मार्ट सिटी बनी कि हमारे मुख्यमंत्री जी का मन ललचा गया, उन्होंने सेल्फी ले ली नाले के साथ। कम से कम उसके बारे में तो बताते कि नाला कितना साफ हो गया है।
पिछली समाजवादी सरकार में uttar pradesh में मुझे खुशी है इस बात की, क्योंकि मैं खुद मिलिट्री स्कूल में पढ़ा, इसलिए सैनिक स्कूल बनाए और uttar pradesh को सबसे ज़्यादा सैनिक स्कूल मिले। ये सरकार बताए कि समाजवादी सरकार तो 3 सैनिक स्कूल ले आई थी, अब तो डबल इंजन की सरकार है, सब कुछ यूपी का है। क्या यूपी का नहीं है? सब कुछ यूपी का है। और इतना शानदार अगर उसका दावा करते हैं, डिफेंस एक्सपो हुआ तो कम से कम सैनिक स्कूल तो आ जाता। और इतनी ताकत uttar pradesh की जनता ने दी, कम से कम एक मिलिट्री स्कूल आ जाता यूपी में। ये फर्क है, सैनिक स्कूल और मिलिट्री स्कूल में दोनों में फर्क है। देश में 5 ही मिलिट्री स्कूल हैं, सैनिक स्कूल तो प्रदेशों में बहुत है, लेकिन यूपी में सबसे ज्यादा समाजवादी सरकार ने बनाया। इंजीनियरिंग कॉलेज कितने बन गए, स्किल डेवलपमेंट में कितना काम हो गया, और किसानों को बीज से लेकर के तमाम योजनाएं बताई थी सरकार ने कि हमने इतना इतना किया है, लेकिन नहीं कर पाए। जो किसानों ने आत्महत्याएं की हैं, इतनी आत्महत्याएं किसान कभी नहीं करते थे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने भरोसा दिलाया था कि उनका कर्ज माफ हो जाएगा और पूरा कर्ज माफ होगा, लेकिन कर्ज माफ नहीं हुआ उनका। किसानों ने आत्महत्याएं की हैं, जिसमें सबसे ज्यादा सबसे आगे महोबा है, बांदा है, उसके बाद इधर चित्रकूट में भी हैं, जालौन में भी हैं। केवल अपनी आर्थिक तंगी के कारण ही नहीं आत्महत्या कर रहे हैं, ऐसी भी कहानियां हैं, ऐसे भी उदाहरण हैं कि किसान ने अपनी फसल चौपट होते देखा और उसकी मृत्यु हो गई। जो पशु घूम रहे हैं सड़कों पर या खेतों में चरे जा रहे हैं, इतनी तार की बिक्री कभी नहीं हुई होगी uttar pradesh में जितनी जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है तारों की बिक्री हुई है। किसानों ने फेंसिंग की है। आप किसी रोड पे चले जाएं, किसान दुखी होकर के फेंसिंग कर रहा था। कम से कम सरकार को किसान की फेंसिंग के लिए योजना ले आते। और मैं सूची नहीं पढ़ना चाहता हूं आत्महत्या की कि किसानों ने कितनी आत्महत्याएं की हैं। बहुत लंबी सूची है जिनमें कोई मदद अभी तक नहीं की गई है। और गड्ढों की तो बात ये मत पूछिए कि गड्ढों ने क्या-क्या किया है, गड्ढे किस तरफ नहीं हैं, सब जगह हैं। एक सरकार अपना सबसे बड़ा काम बताती है कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे सरकार ने बनाया है। भारतीय जनता पार्टी ये दावा करती है कि उन्होंने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बनाया है। उन्होंने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे नहीं बनाया, उन्होंने केवल पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का नाम बदला है। जब समाजवादी सरकार थी उस समय का प्रस्तावित, उस समय का अलाइनमेंट बनाया हुआ और उस समय नाम जो था वो समाजवादी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे था। केवल नाम बदल दिया और नाम बदल करके दावा किया कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे वो बना रहे हैं। मैं उनकी जानकारी में लाना चाहता हूं कि जिन जिन जिलों से गुजर करके जा रहा है, lucknow, बाराबंकी, फैजाबाद, और केवल lucknow का मैं बता सकता हूं कि 14 राजस्व ग्रामों में होकर के ये गुजरेगा। इसकी लंबाई कम से कम 25 किलोमीटर है lucknow में। और अभी काम कितना हुआ ये तो सरकारी बेहतर बता सकती है, लेकिन जो हमने अपने स्रोतों से जानकारी की है, जो हमें जानकारी मिली है ग्रामीण क्षेत्र के लोगों से, अभी तक 10% भी काम इधर नहीं हुआ है lucknow में। बाराबंकी में कम से कम 30 राजस्व गांवों से होकर के गुजरता है, वहाँ भी कुछ हालत अच्छी नहीं है, सिविल वर्क नहीं हो पा रहा है। फैजाबाद है इसी तरीके से, अमेठी है, सुल्तानपुर है, अम्बेडकर नगर है, आजमगढ़ है, मऊ है, गाजीपुर है। और सभी ग्रामों की कितने गांव से ज़मीन ली गई है, क्योंकि मैंने lucknow का पढ़ा, आखिरी जिला भी मैं पढ़ दूं, आखिरी जिला गाजीपुर, उसमें 72 गांवों से होकर के एक्सप्रेसवे गुजर रहा है। ज़मीन 56 गांवों में 80% ले ली गई थी उस समय पर, और काम मिट्टी का तो हुआ है, थोड़ा बहुत आगे शुरू हुआ है। मैं रजिस्ट्रियां भी देना चाहता हूं, अभी तो केवल मैं बता रहा हूं कि कौन सी रजिस्ट्री कब हुई थी, तारीख भी हमारे पास है। 19 सितंबर में 2016 में मऊ की रजिस्ट्री हमारे हाथ में है। मुझे नहीं लगता कि 2016 में ये सरकार थी। इसी तरह जनपद अमेठी में 26 अक्टूबर को पहली रजिस्ट्री हो गई थी। करार तो पहले हो गए हैं किसानों से, 80% करार हो गए थे, लेकिन जो रजिस्ट्री है वो 26 अक्टूबर 2016 में अमेठी में हुई। इसी तरह बहुत से और जिलों की हमारे पास रजिस्ट्री है जो मैं बता सकता हूँ, कह सकता हूँ कि है सामने हमारे। तो ये सरकार जो दावा करती है कि कॉस्ट कम की है, इन्होंने कॉस्ट नहीं कम की उसकी, इन्होंने अपने ठेकेदार एडजस्ट किए हैं। ये फर्क है कॉस्ट कॉस्ट कट डाउन और ठेकेदार एडजस्टमेंट में। अब सरकार दावा कर रही है कि बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाएगा, लेकिन ऐसा बन करके तैयार होगा जिसमें न मंडी है न और सुविधाएं हैं। जो इसकी विड्थ थी वो भी कम कर दी, क्योंकि समाजवादी सरकार ने जो प्रपोज किया था उसमें जो मीडियन था वो 12 मीटर से ज़्यादा मीडियन था, क्योंकि बीच की जो जगह थी वो ज़्यादा चौड़ी थी। लेकिन इन्हें क्योंकि कॉस्ट कट डाउन करना था, दिखाना था, इसलिए जो स्पेसिफिकेशन थे उसमें बदलाव लाए हैं। टेंडर के बाद टेंडर और फिर टेंडर किया, क्योंकि एडजस्टमेंट करना था। और जो मंडियां थी वो नहीं बनी, लाइट्स का है इंतजाम क्या नहीं है, वे साइड एमिनिटीज़ हैं क्या नहीं है, जो थिकनेस थी उसकी वो भी सरकार ने कम कर दी, और केवल इसलिए कम कर दी जिससे कि कॉस्ट कट डाउन हो जाए, खराब चीज़ बनाना चाहते हैं। जबकि समाजवादी सरकार में वो इससे बेहतर बन रही थी आगरा lucknow एक्सप्रेसवे से लेकर के। और जहां पर ये जुड़ना है आगे जाकर के, अभी भी उसकी तैयारी सरकार ने नहीं की है। इसलिए जो इनका लक्ष्य था वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का, मुझे नहीं लगता है कि उस कहीं पूरा होने जा रहा है, क्योंकि सरकार ने ये बता पाई है कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कितना आने जा रहा है और सरकार की तरफ से इन्वेस्टमेंट कितना होगा। जब तक सरकार इन बातों को नहीं कहेगी तब तक वन ट्रिलियन डॉलर अचीव करना बहुत मुश्किल होगा। सरकार ने कई इन्वेस्टमेंट मीट की हैं, इससे पहले भी इन्वेस्टमेंट मीट की थी जिसमें दावा किया था कि लाखों रुपए के एमओयू हो गए। कम से कम सरकार ये बताती कि जो एमओयू हुए थे, जो ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हुई थी और जो कारखाने लग गए हैं उनको हम इतना इंसेंटिव दे चुके हैं। अगर इंसेंटिव नहीं दिया है तो इसका मतलब है इनकी इंडस्ट्रियल पॉलिसी से कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं आया है। कम से कम इंसेंटिव ना बताए तो सरकार ये बताए कि किन बैंकों से वो करार हुआ है जो इन्वेस्टमेंट आने जा रहा है। और सबसे बड़ा दावा किया था, अगर आपको याद हो तो सोलर के लिए दावा किया था कि सबसे ज्यादा एमओयू सोलर में हुए हैं और सोलर में इन्वेस्टमेंट तब आएगा जब उसका बजट का इंतजाम होगा। तो इसलिए सरकार लगातार धोखा दे रही है, किसानों को धोखा दिया, नौजवानों को धोखा दिया, उद्योग जगत के लोगों को धोखा दिया, जनता को धोखा दे रहे हैं। इस बार मुझे लगता है ये सब बजट देखने के बाद और इनके काम करने के तरीके को देखने के बाद आने वाले समय में जनता इनको धोखा देगी।
जी एक सवाल था,
खत्म कर दें?
एक सवाल है। डिफेंस एक्सपो पर अब आज माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा।